Hello everyone, welcome to our YouTube channel Everyday Life आज हम फिर हाजिर हैं आपके सामने एक नई इंट्रस्टिंग इंफोमेशन के साथ और आज की हमारी इंट्रस्टिंग इंफोमेशन एक बहुत ही साधारन सी चीज़ के बारे में है जो हम सभी के घरों में बड़ी आसानी से उपलब्ध है आज की हमारी इंफोमेशन है इस काला नमक के बारे में और यह है काला नमक पाउडर और यह काला नमक क्रिस्टल जिसको इंग्लिश में फ्लैक सॉल्ट भी कहा जाता है और काले नमक को बिड लवण, बिड नून और कई बार बिड नून के नाम से भी जाना जाता है और काला नमक हमारे परिवारों में यानि कि इंडियन सब कॉंटिनेंट में कोई नया नाम नहीं है काले नमक का जिक्र सन तीन सो इसा पूर्व में महारिशी चरक ने किया था और काले नमक को इसके औशदिये गुणों की वजह से जाना जाता है हमारे पहले वीडियो जिसमें हमने नमक के बारे में जिक्र किया था वहाँ हमने सिर्फ काले नमक का नाम लिया था और क्यूं इसका रंग इस सरह से बलाकिश होता है और सिर्फ इतनी ही जानकारी शेयर की थी तो आज हम जानेंगे काले नमक को थोड़ा विस्तार से तो सबसे पहले काला नमक कोई प्रकृती में उपलब्ध चीज नहीं है यह एक man-made product है यानि कि इसको बनाया जाता है काले नमक को बनाने के लिए rock salt यानि कि पहाडी नमक को कुछ जड़ी बुटियों जिसमें हरण, आमला और sodium carbonate होता है उसके साथ high temperature में गरम किया जाता है और इस process की वजह से ही पहाडी नमक जो सफेद रंका या ओफवाइड रंका होता है उसको मिलता है अपना unique color ये deep brown reddish color और unique flavor जिसमें high मात्रा में sulfur होता है और ये क्योंकि man made product है तो आप ये मत सोचे आप इसे आसानी से घर में बना सकते है क्योंकि इसको बहुत high temperature में बनाया जाता है और जो temperature होता है वो होता है 760 degree centigrade और 760 degree centigrade का मतलब है जो आप पानी boil करते हैं उससे 7.5 गुना जादा तो आप इतना high temperature अपने घर में अचीव नहीं कर सकते हैं और काला नमक औश्यदिये गुणों की वजह से मशूर है और इसका आयूर्वेद में बहुत ऊचा स्थान है और इसमें क्योंकि बहुत सारे herb इंक्लूड होते हैं तो इसका जो सबसे ज़्यादा इस्तमाल स्टमक प्रॉब्लम के लिए डाइजिशन के लिए किया जाता है और यह देखी यह जो आपके सामनी है यह दो वेराइटी के काला नमक और यहां हमारे पास यह जो नमक है यह थोड़ा सा क्रिस्टलाइन फॉर्म में जबके आप देखेंगे मार्केट में इसके जो डेले फॉर्म में यानिके लंप फॉर्म में बड़े-बड़े लंप में भी काला नमक मिलता है वो भी यही नमक है काले नमक का सबसे ज़्यादा प्रड़ाक्शन भारत में हर्याणा में होता है और यह इतना लेबर इंटेंसिव वर्क है यह इसमें इतना टाइम और इतना मैन पावर इन्वाल्व है तो आप देखेंगे कि आपको जो इसका प्राइस पे करते हैं वो आपको कम लगेगा क्योंकि यह बहुत एजीली बहुत सफते दामों में मार्केट में अवेलेबल है और नौर्थ साइड में कोई भी स्ट्रीट फूड काले नमक के बगए अधूरा है और इसका सबसे ज़्यादा इस्तमाल चाट मसाला बनाने में किया जाता है और काले नमक का जो गुण है य वेस्टन कंट्रीज भी इसको अपनी एवरिडे लाइफ में इंक्लूड कर रही है वो लोग अकसर वीगन सबसेट्यूट ऑफ एग यानि कि जो लोग अंडे और अनिमल से प्राब चीज़े नहीं खाते है वो अंडे का फ्लेवर लाने के लिए काले नमक का इस्तमाल करते ह हैं and I hope मेरी आज की information आपकी everyday life में useful रहेगी thanks for watching and keep enjoying our everyday life